Hello guys, welcome to Special Education. नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Special Education. सो जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो, हमारी सीरीज चल रही थी जिसमें कि हमने छः क्लासेस डिस्कस कर ली थी और आज की हमारी क्लास नंबर सेवन। तो जिन लोगों ने भी ये वाली सीरीज़ नहीं देखी या पिछली क्लासेस नहीं देखी तो वो लोग जाके देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा और मैं इसकी अलग से प्लेलिस्ट भी बना दूंगा जिससे कि आप लोग ईजिली देख पाओ। और आप लोग सभी कैंडिडेट को पता है कि जितना भी हम लोग याद करते हैं, जितना भी पढ़ते हैं, वो हम लोग ट्रिक्स के थ्रू पढ़ते हैं। तो आप लोग ये वीडियो ज़रूर देखना जो पहली बार देख रहे हैं, ताकि आपको पता लग जाए हमारा फॉर्मेट क्या होता है। सबसे पहले हम जो हमने लास्ट मतलब पिछले दिनों में जो पढ़ा था उसको हम लोग पहले रिवाइज़ करते हैं, उसके बाद हम लोग करंट अफेयर डिस्कस करते हैं और उस करंट अफेयर को हम लोग ट्रिक्स के थ्रू याद करते हैं। इस करंट अफेयर से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें लिंक होती है उसको साथ में और रिवाइज़ करते जाते हैं। कम से कम चार या पाँच दिन आप लोग ये वाली वीडियोस देखना, सही लगे तो आप लोग कंटिन्यू कर सकते हो, नहीं तो अनसब्सक्राइब करके जा सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। बट उससे पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने, ये रिवीजन करवा रहा हूँ जो कल हमने पढ़ा था। Who launch the seventh edition of the nation wide Rashtriya Poshan Maah at the Mahatma Mandir in Gandhinagar. तो राष्ट्रीय पोषण माह किसने लॉन्च किया? हिंदी में पढ़ को पढ़ के बता देता हूँ। गांधीनगर के महात्मा मंदिर में राष्ट्रव्यापी राष्ट्रीय पोषण माह के सातवें संस्करण का शुभारंभ किसने किया? ऑप्शंस आपके सामने और इसका जो राइट आंसर है वो है अन्नपूर्णा देवी। मैंने आपको बताया था सितंबर महीना चल रहा है और सितंबर महीने को हम लोग पोषण महीने के रूप में मनाते हैं, पोषण माह के रूप में मनाते हैं। तो इसी से रिलेटेड राष्ट्रीय पोषण माह लॉन्च किया गया था, ये अन्नपूर्णा देवी ने लॉन्च किया था। तो अन्नपूर्णा देवी से रिलेटेड सारे फैक्ट बता देता हूँ। इन्होंने अभी दो दिन पहले, सॉरी तीन दिन पहले she box portal launch किया था और ये she box portal women के लिए लॉन्च किया था ताकि वो सेफ फील कर सके जहाँ पे भी वो जॉब वगैरह करती है, ठीक है। और जो अन्नपूर्णा देवी है ये आपकी वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट, यहाँ पे लिख देता हूँ women and child development minister है। और ये जो she box portal launch किया गया था ये दिल्ली में लॉन्च किया गया था, जबकि जो राष्ट्रीय पोषण माह लॉन्च किया गया ये गुजरात के गांधीनगर में लॉन्च किया गया। तो इससे रिलेटेड सारी न्यूज़ आपकी क्लियर होगी, सारी रिवाइज होगी। लास्ट में वीडियो एंड होने के बाद आप लोग मुझे बताना आउट ऑफ फाइव या सिक्स क्वेश्चन जो मैं आपको रिवाइज करवा रहा हूँ आपका कितना स्कोर रहा, ताकि पता लगे आपको याद हो रहा है या नहीं हो रहा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, who has been appointed as the chairman and managing director of the HPCL, Hindustan Petroleum Corporation Limited के एमडी और सीईओ, चेयरमैन एंड एमडी किसको बनाया गया है? तो इसका right answer Rajneesh Narang, option number two is your right answer. I think आपका ये क्वेश्चन भी सही रहा होगा। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी इंफॉर्मेशन और शेयर कर दूं दोस्तों, अगर आप लोग इस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो Chandigarh High Court Peon की पोस्ट के लिए, तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक बुक का लिंक दिया गया, साथ में आप लोग उससे तैयारी करना स्टार्ट कर दो, क्योंकि सिलेबस आपका काफ़ी ज़्यादा है, टाइम आपके पास कम है। बहुत सारी चीज़ें मैं आपको यूट्यूब पे कवर करवा रहा हूँ, साथ में बुक से आप लोग पढ़ना स्टार्ट कर दो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। इंग्लिश लैंग्वेज और हिंदी लैंग्वेज दोनों में आपको बुक्स अवेलेबल है। इंग्लिश की डाउनलोड करना चाहो तो इंग्लिश की कर सकते हो, हिंदी की डाउनलोड करना चाहो तो हिंदी की कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए आगे मूव करते हैं।
अगला क्वेश्चन आपके सामने है, who has take over the deputy chief of the air staff of Indian air force. तो इंडियन एयरफोर्स में डेप्यूटी चीफ कौन बनाए गए हैं एयर स्टाफ के? इसका राइट आंसर है तजेंद्र सिंह। इसके अलावा मैंने आपको एक और बताया था, इसके चीफ भी आपको याद रखने हैं, ठीक है। चीफ बनाए गए हैं विवेक राम चौधरी, ये आपके चीफ है, और डेप्यूटी चीफ अभी रिसेंटली बनाए गए हैं जिनका नाम है तेजेंद्र सिंह। ये दोनों क्वेश्चन आपको याद रखने हैं, दोनों में से कुछ भी आपके एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, which country invited prime minister Narendra Modi to SCO council of heads of government meeting in October. तो अक्टूबर में एक एससीओ की मीटिंग हो रही है, तो इसमें कौन से देश के प्रधानमंत्री ने या कौन से देश ने अपने देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इनवाइट किया है? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, मैंने आपको करवाया था, पाकिस्तान ने इनवाइट किया। इसके अलावा पाकिस्तान से रिलेटेड एक और न्यूज़ थी, मतलब पाकिस्तान एक और रीज़न के कारण न्यूज़ में रहा था, उसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। एक साइक्लोन है, एक चक्रवात है जिसका नाम है Asna, A S N A, Asna. तो इस चक्रवात का नाम पाकिस्तान ने दिया था, इसलिए पाकिस्तान न्यूज़ में रहा था। और इसका मीनिंग भी पूछ सकता है एग्जामिनेशन में, इसका मीनिंग होता है प्रशंसनीय या प्रेज्ड, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, कौन सी which life insurance become the first to commence operation in Gujarat international finance tech city GIFT City. कौन सी पहली लाइफ इंश्योरेंस कंपनी बन गई है जो कि नंबर वन की कंपनी बन गई है जिसने अपने ऑपरेशन स्टार्ट कर दिया, मतलब अपना काम करना स्टार्ट कर दिया गुजरात की गिफ्ट सिटी में। तो नाम से पता लग रहा है पहली बनी है, तो ये है India first life. India first life की कंपनी है, इंश्योरेंस कंपनी है, जिसने गुजरात में, गुजरात की गिफ्ट सिटी में ऑपरेशन स्टार्ट करने वाली, काम स्टार्ट करने वाली पहली कंपनी बन चुकी है। इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, ये आपके एग्जामिनेशन का पार्ट बन सकता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन वही आपका साइक्लोन से रिलेटेड आ गया। कौन सी कंट्री है जिसने साइक्लोन का नाम असना दिया है, जिसका मतलब होता है प्रेस्ड या प्रशंसनीय। तो ये कौन सी कंट्री ने नाम दिया? ये पाकिस्तान से ने नाम दिया। आई I hope आपके सारे क्वेश्चन क्लियर हो चुके होंगे, ठीक है। टोटल सिक्स क्वेश्चन का मैंने रिवीजन करवाया। आउट ऑफ सिक्स आपका कितना स्कोर रहा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और बुक डाउनलोड नहीं की तो फटाफट जाके बुक डाउनलोड कर लो और अच्छे से तैयारी करना आप लोग स्टार्ट कर दो, बुक से पढ़ना स्टार्ट कर दो। उसके टेस्ट भी मैं थोड़े दिनों बाद स्टार्ट कर दूंगा जो आप लोग बुक से पढ़ोगे, ताकि आपको पता लग जाएगा जो आपने पढ़ा है, जो आपने याद किया वो आपको याद हो रहा है या नहीं हो रहा। तो टेस्ट के थ्रू मैं आप लोग को रिवाइज भी करवा दूंगा, ठीक है। तो चलिए आज की ये वाली न्यूज़ स्टार्ट करते हैं, आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। ये तो हो गया आपका रिविज़न। तो आज है तीन सितंबर 2024। आज की सबसे पहली और इम्पोर्टेंट न्यूज़ है नाबार्ड कंसल्टेंसी सर्विस, एक कंपनी है जिसका नाम है नाबार्ड कंसल्टेंसी सर्विस एनसीएस। इसके नई एमडी बनाए गए हैं। एमडी का मतलब होता है मैनेजिंग डायरेक्टर। इसके नए एमडी बनाए गए हैं जिनका नाम है वाई हरगोपाल या वाई हरागोपाल। दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, नाबार्ड कंसल्टेंसी सर्विस के नए मैनेजिंग डायरेक्टर बनाए गए हैं जिसका नाम है वाई हरगोपाल। इसको याद रखना। अब इससे रिलेटेड हम लोग रिवीजन भी कर लेते हैं जो हमने पुराने दिनों में पढ़ा था। मैं आपको बार बार रिवीजन इसलिए करवाता हूँ ताकि एक भी क्वेश्चन ना छूटे आपका, जो भी पढ़ो वो आपको याद हो जाए।
पेमेंट पास की सर्विस लॉन्च किया है और ये इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि इसने इसको मास्टर कार्ड ने लॉन्च किया और मास्टर कार्ड ने पहली बार इसको इंडिया में लॉन्च किया, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। याद रखना है पेमेंट पास की सर्विस। ये सर्विस क्या होती है, जो आपकी ओटीपी वगैरह सर्विस होती है, इसको बंद करके आ, ये लोग अब facial verification, thumb impression, eye retina, इन सब का यूज़ करेंगे, ओटीपी आना बंद हो जाएगा, ठीक है। तो ये सर्विस पहली बार इंडिया में लॉन्च किया और ये मास्टर कार्ड ने लॉन्च किया। तो चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ मूव करते हैं। अगली न्यूज़ है आपकी, इसको इंपॉर्टेंट मार्क करना है, ठीक है। आपको होता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया सरकारी बैंकों का सबसे बड़ा बैंक है। एसबीआई बैंक के नए मैनेजिंग डायरेक्टर एमडी बनाए गए हैं जिसका नाम है राम मोहन राव अमारा। अब इसको आप लोग ट्रिक्स के थ्रू याद कर सकते हो। ट्रिक के थ्रू कैसे याद कर सकते हो? आ, इस तरीके से याद कर सकते हो। जो एसबीआई बैंक है इंडिया का सबसे बड़ा सरकारी बैंक है, अब ये भगवान भरोसे रह गया, राम भरोसे रह गया, इस तरीके से याद कर सकते हो। तो एसबीआई के नए एमडी कौन बने हैं? Ram Mohan Rao Amara, SBI bank Ram भरोसे, इस तरीके से याद कर सकते हो। और अभी पिछले मंथ की न्यूज़ है अगस्त की, इसके नए चेयरमैन भी बनाए गए थे। एमडी तो आज नए बनाए गए हैं, चेयरमैन पिछले मंथ बनाए गए थे, इनका नाम भी याद रखना है, सी एस शेट्टी इसके चेयरमैन बनाए गए हैं, एमडी बनाए गए हैं राम मोहन राव अमारा। इन दोनों में कंफ्यूज नहीं होना। चेयरमैन को याद करने के लिए चेयरमैन ये सी एस है तो सी से चेयरमैन आप लोग याद रख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से कनेक्ट कर सकते हो, आप लोग कंफ्यूज नहीं होंगे। तो अब कल की एक न्यूज़ भी रिवाइज कर लेते हैं। नेशनल सिक्योरिटी गार्ड के नए डायरेक्टर जनरल कौन बनाए गए हैं? बी श्रीनिवासन, इसको भी आपको याद रखना है। I hope video आपको अच्छी लग रही होगी, अच्छी लगे तो लाइक करना। एक चीज़ और मैं आपको इन्फॉर्मेशन देना भूल गया, अगर आप लोगों ने टेलीग्राम ग्रुप नहीं ज्वाइन किया तो जाके ज्वाइन कर लो। टेलीग्राम ग्रुप में आपको सारी जॉब्स की अपडेट मिलती रहती है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, जाके ज्वाइन कर लो। एंड वन मोर थिंग, जैसे ही टेलीग्राम ग्रुप में एक हज़ार सब्सक्राइबर हो जाएंगे, ठीक है, या एक हज़ार फॉलोवर हो जाएगा, तो टेलीग्राम ग्रुप में मैं आपकी क्विज स्टार्ट कर दूंगा। मतलब जो भी हम लोग पढ़ते हैं उसका रिवीजन, उसकी क्विज, उसके एमसीक्यू स्टार्ट कर दूंगा, ताकि आपका वहाँ पर भी रिवाइज होता रहे। एंड डेफिनेटली मेरी बात मानो, जैसे जैसे मैं करूँ आप करोगे तो आपका सिलेक्शन पक्का हो जाएगा। फॉलो कर लेना जो जो मैं आपको स्टेप्स बता रहा हूँ, ताकि आपका हर जगह रिवाइज हो जाए। जीके रिवाइज करवा दूंगा, current affair, awards and honours, जितने भी इंडियन पॉलिटिक्स, जितने भी क्वेश्चन बनते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्विज के थ्रू टेलीग्राम में आपके रिवाइज करवाता रहूँगा एक हज़ार फॉलोवर्स होने के बाद। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, ये डेफिनेटली आपके एग्जाम में आएगा। मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट, जितने स्टार लगा सकते हो इसको स्टार लगा लो। क्यों इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ? क्योंकि कोर्ट से रिलेटेड है। पहला सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड है, दूसरा आपका पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट से रिलेटेड है, तीसरा आपका पंजाब और हरियाणा स्टेट से रिलेटेड है। तो ये न्यूज़ से रिलेटेड आपके एग्जाम में डेफिनेटली क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो क्या है इसके बारे में समझ लेते हैं। तो दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने एक कमेटी बनाई है, यहाँ पे देखो।
सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने एक कमेटी बनाई है। कमेटी इसलिए बनाई गई है तो जितने भी फार्मर्स है, जितने भी फार्मर्स है, किसान है, वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं शंभू बॉर्डर पर। यहाँ से आपका एक स्टेटिक क्वेश्चन भी बनता है कि शंभू बॉर्डर कहाँ पर है, तो शंभू बॉर्डर आपके पंजाब और हरियाणा का बॉर्डर है, ठीक है, ये भी याद रखना है। तो दोबारा रिपीट करो, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने एक कमेटी बनाई है जो किसान प्रोटेस्ट कर रहे हैं, जो किसान प्रोटेस्ट कर रहे हैं शंभू बॉर्डर पर, तो उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने एक कमेटी बनाई है और उस कमेटी के हेड है नवाब सिंह, ठीक है, नवाब सिंह, ठीक है। दो तीन न्यूज़ कवर होगी। चौथी एग्जाम में ये भी पूछा जा सके ये जो नवाब सिंह है ये former Punjab Haryana high court के जज रह चुकी है, इनको कमेटी का हेड बनाया है। दोबारा रिपीट कर लेता हूँ, तीन क्वेश्चन यहाँ से बन गए। पहला, एक कमेटी बनाई गई है, कमेटी के जज कौन है, नवाब सिंह, इसलिए इंपॉर्टेंट बनते हैं क्योंकि पुराने पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट के जज रह चुके हैं। दूसरा, जो फार्मर प्रोटेस्ट कर रहे हैं इससे रिलेटेड कमेटी है, ये क्लियर हो गया। तीसरा, आपको शंभू बॉर्डर याद रखना है, स्टेटिक में क्वेश्चन डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है, शंभू बॉर्डर कहाँ पर है, तो पंजाब और हरियाणा हाई सॉरी पंजाब और हरियाणा का बॉर्डर है शंभू बॉर्डर, जहाँ पे किसान प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो उनकी प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी बनाई है। कमेटी के हेड है नवाब सिंह। नवाब सिंह कौन है, ये आपके पुराने पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट के जज रह चुके हैं। I think सारे क्वेश्चन क्लियर होएंगे, इससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आ सकता इस न्यूज़ से रिलेटेड। अब हम लोग रिवीजन भी कर लेते हैं। आ, हमने जो पुराना पढ़ा है, रेलवे, रेलवे बोर्ड के चेयरमैन बनाए गए सतीश कुमार, और ये इंपॉर्टेंट इसलिए थे क्योंकि मैंने बताया था फर्स्ट दलित या फर्स्ट एस टी के एस सी कैटेगरी के चेयरमैन बनाए गए हैं, ठीक है। आगे मूव कर लेते हैं। आगे आप लोग देख सकते हो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी रहे तो प्लीज़ लाइक जरूर करके जाना और कमेंट जरूर करना वीडियो कैसी लगी, और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो। दोस्तों, एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड स्कीम एक स्कीम है सेंट्रल गवर्नमेंट की, दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, सरकार की एक स्कीम है जिसका नाम है A I F scheme, agriculture infrastructure fund scheme. तो इसमें सबसे ज़्यादा जो स्कोर किया, मतलब सारे स्टेट में, पूरे इंडिया के स्टेट में जो नंबर वन रहा है वो आपका मध्य प्रदेश रहा है, एमपी रहा है। सिंपल सा याद करना है, एक A I F agriculture infrastructure scheme है जिसमें टॉप किया मध्य प्रदेश ने, ठीक है। अगला है आपका पैरा ओलंपिक से रिलेटेड। आपको पता है पैरा ओलंपिक आपके पेरिस फ्रांस में हो रहे हैं, तो अभी तक जितने भी मेडल जीते थे, चाहे गोल्ड मेडल जीता गया, सिल्वर मेडल जीता गया या ब्रॉन्ज मेडल जीता गया, वो सारे के सारे आपके देश की बेटियों ने जीते थे। तो पहला गोल्ड मेडल जीता गया नितेश कुमार का। वैसे इस ओलंपिक का, पैरा ओलंपिक का सेकंड गोल्ड मेडल है, और वैसे अगर मैन कैटेगरी में मेल्स में बात करूँ तो पहला गोल्ड मेडल है जो कि नितेश कुमार ने जीता है। इसके अलावा एक गोल्ड मेडल ऑलरेडी हमें मिल चुका है, अवनी लेखारा ने गोल्ड मेडल जीत लिया, सेकंड गोल्ड मेडल नितेश कुमार ने जीता है, ठीक है, क्लियर हो चुका है। अब पैरा ओलंपिक से रिलेटेड मैं आपको फटाफट रिवीजन करवा देता हूँ जो हम लोगों ने पहले रिवीजन किया।
अवनी लेखारा ने गोल्ड मेडल जीत लिया। इसके अलावा मोना अग्रवाल ने भी दोस्तों इससे रिलेटेड गोल्ड मेडल जीता है। इसके अलावा मैंने आपको बताया था दो फ्लैग बीरर रहे हैं, इसमें एक है भाग्यश्री जाधव, एक है आपके सुमित अंतिल, ये तो आपको याद हो गया होगा। और इंडिया पेरिस फ्रांस में हो रहा है और इंडिया ने सबसे ज़्यादा एथलीट इस बार भेजे है, ठीक है। तो ये मैंने बेसिक बेसिक आपको क्लियर करा दिए। कोई डाउट्स हो तो पूछ लेना। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो कैसी लगी और कौन से टॉपिक पर आप लोग वीडियो और चाहते हो तो आप लोग कमेंट कर सकते हो। एंड टेलीग्राम ग्रुप नहीं ज्वाइन किया तो जाके ज्वाइन कर लेना, वहाँ आपके आपकी क्विज स्टार्ट हो जाएगी। एंड बुक डाउनलोड नहीं करी करी तो फटाफट डाउनलोड कर लो, ये सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो हल्के में मत लेना, अच्छे से बुक डाउनलोड करके तैयारी करना स्टार्ट कर दो।